करते हैं आपको कुछ इस डिजाइन करनी चीए मेरे साब से एक्टिवा वगेरा में भी आपको कुछ इस डिजाइन के ही जो मेरे से ओफर के जारे मेरे सामने है इसकी की है यह आप लोफ देख सकते हो बहुत ही बेसिक सी की है आपको देने वाला हूँ इसकी इंजिन स्पेसिफिकेशन और इस नए E20 वरजिन के साथ इस मोटर साइकल में क्या कुछ बदा हुआ है वो सभी इंफोर्मेशन जो है आपको इस वीडियो में पता चलने वाली है साथी के साथ इसकी ऑन्रोड प्राइस भी मैं आपको बताऊंगा और जो एक्सोस साउंड है वो भी आपको सुना दू तो मेक शूर आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना और यह वीडियो आप लोग अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक को शेल कर देना अपने फ्रेंड्स और फेमिली मेंबर्स के साथ तो चलिए विडाट वेस्टिंग अटाइम लेक्स बेस्टिस सबसे बात करें इस होंडा होनेट के लाइटिंग डिपार्टमेंट के बारे में तो यहां पर हैड्लाइट देख सब्सक्राइब जिसकी डिजाइन है इसमें आपको LED लाइट्स मिलती है मैं ओन कर दिखा देता हूं तो अभी डे टाइम है तो आपको इतना आइडिया नही अगि जो इंडिकेटर से ही आपको LED में मिलता है पीछे के दर्स चले तो इस डिपार्टमेंट बर भी होंडा वालों ने अच्छा काम किया है क्योंकि यहां पर आपको इसमें एक शेप में टेल लाइट ओफर की गए यह जिसमें भी आपको LED लाइट्स ही देखने मिलती है इसका जो लुक है बहुत ही ज़्यादा खुपसर लग रहा है और जो पीछे के इंडिकेटर से ही यहां पर आपको LED में ही यह इंडिकेटर से ओफर किये गए तो इन शॉट इस मोटर साइकल में आपको कहीं पर भी हेलोजन बल्प नहीं देखने मिलती है और नंबर उने बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखा है इस मोटर साइकल में बागी बात करें इस मोटर साइकल के टायर्स ब्रेक्स एन सस्पेंशन के बार में तो स्टार्ट करते है फ्रेंट से तो फ्रेंट में 276 mm डामेटर के साथ यहां पर डिस प्रेक ओफर की गई है इसी के साथ आ इस बीस भी मिल जाता है फ्रेंट में और वहीं बात करें टायर साइस के बार में तो 110 बाइ 70 सेक्षिन का टायर देखने मिलता है जिसमें आपको यहां पर 17 इंच का अलोई विल देखने मिल जाता है एंड यह अलोई विल्स के यहां पर एक स्टिप दिगी है ग्रे कलर में और वाइट कलर में तो जिसकी कारण जो लुक्स आ रहे है बहुत ही शाहन्दार यहां पर दिखते मिलते हैं वही बागि बात करें, देखने मिलते हैं तो यह यह तिंट सेग्मेंट वाली रखती जिसमें इस सग्मेंट में फर्स टाइम आप। यूस्टी फॉर कोफर किया गए तो सकता है शायद में रॉंग भी हो रहा हूं लेकि मुझे लगता है शायद हॉरनेट में ही आपको सबसे पहले दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं तो 70 पॉइंट व्यू से भी यहां पर अच्छा काम किया गया है और निसीम वह है 140 वाइट 70 सेक्षिन का जिसमें आपको सेव 17 निच का ही अलोई विल देखने मिलता है यहां पर भी वह जो ग्रे स्ट्रिप वह धी गई है आगि बीचे भी आपको 220 एमम के साथ यह डिस्क ब्रेक्ट देखने मिलती है जिसमें आपको सेम मिसीन के ही ब्रेक केलिपर द इंजिन के बारे में तो यहां पर देखो 184.4 cc displacement के साथ यह इंजिन देखने मिलता है यह जो 2.0 है इससे आप लोग यह मत समझना कि यह 200 cc का इंजिन है 184 cc के साथ यह इंजिन आपको देखने मिलता है जो आपको करीबन 17.6 के आसपास जो है पावर निकाल के देता है 8500 rpm और जो तॉर्क है वो आपको करीबन 16.1 Nm के आसपास देखने मिल जाएगा 6000 rpm और वहीं जो transmission है यानि कि जो gearbox है 5 speed के साथ आपको इस motorcycle में देखने मिलता है यानि कि जो number of gear से इस motorcycle में 5 देखने मिलते है एक down आपकी सारे उपर के दरफ आपको gear दिया गया तो total 5 gear आपको इस oil cool के साथ यह engine देखने मिलता है तो ऐस सच आपको heating के मामले में भी इस motorcycle में कोई भी दिक्कत नहीं होगी अकि engine के यहाँ पर आपको यह काउल भी दिया गया है तो safety वगेरा से यहाँ पर अच्छा काम किया गया है especially यह जो pipe देखने मिलता है तो उसकी में protection हो जाती है बाकि अब बात करते हैं इस motorcycle के top view के बारे में तो यहाँ पर आपको split type की seat offer की गई है तो जो कुष्णिंग वगेरा है guys on average रखी यह decent कुष्णिंग आपको यहाँ पर offer की गई है तो ना ज्यादा soft wheel होगी और ना ज्यादा hard especially जो pillion वाली seat है इसकी कुष्णिंग जो है तो बड़ इस तरफ दिया गया है तो यह सेपरेट कर दिया है तो यह अच्छा गाम किया है यहाँ पर बागी इस तरफ आपको फुली digital console देखने मिलता है इसमें जितनी information वह भी सब आपको digital में देखने मिलती है speedometer आप लोग देख सकते हो जो टेको मिटर है वो completely जो है इसके console को cover कर रहा है वागी यहाँ पर बैटरी का जो लेवल है वह आपको शो करेगा आपकी जो बाइक की बैटरी है time वगेर आपको यहाँ पर show हो जाता है fuel gauge यानि कि आपके बाइक में कितना petrol है वो सब भी आपको इहाँ पर show करेगा और इसी के साथ आपकी जो बाइक है वो कौन से gear में है तो यहाँ पर gear है वो भी आपको यहाँ पर show करेगा और इंजिन मेल फंक्शन तो इस तरह के सारे इंडिकेशन आपको देखने मिल जाता है इस मोटर सैकल में हेंडल बार आप लोग देखे लो सिंगल बार वाला आपको यहाँ पर अपको यहाँ पर पटन देखने मिल जाता है और ब्रेक लिवर यह आपको नॉन एड़स्मेंट के सारा आदा है तो आप लोग अपने अकोडिंग इसको एड़स्ट नहीं कर पाऊगे एंड़ डिस्टेंस है वो भी काफी सही है तो आपने हाथों को ज्यादा स्ट्रेश न आपको इस तरफ देखने मिलता है यह भी आपको नॉन एड़स्मेंट के साथ आता है तो आप लोग अपने एड़स्ट नहीं कर पाऊगे और इसका जो डिस्टेंस हो पूच इतना है तो आपको हाथों को पूच इतना स्ट्रेश करना होगा तो यह भी सही है ज्यादा दोर पर नहीं दखा गया इसके ग्लच को आगे इस तरफ जो इसके मिरस आप लोग देख रहे हो बहुत बैसिक से मिरस आपको मिलता है एडिंग होड़नेट को इसके मिरस की डिजाइन चेंज करनी चीए मेरे साब से यही से मिरस आपको इनकी जो सीवी 200 एक साथी उसमें भी मिल इस बात करें इस नहीं Honda Hornet 2.0 E20 के प्राइस के बारे में तो जो प्राइस में आप लोगों को बतारो यह ओन रोड मुंबई है अगर आपको अपने सीटी में इस माइक की प्राइस जाना है तो आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ लेना और यहाँ पर मुंबई तो वहाँ पर जाओ प्रामादा नाम यूज करो तो यह जो बाइक है यह आपको करीबन 1.63,000 में ही मिल जाएगी और प्राइस बता रहा हूँ तो अगर आप लोग मुंबई मादास्टर से हो तो वहाँ पर कॉल करो जो डिजेल से हो शोरूम की वो भी में नीचे दिस्क्र कर लो मैं मिलता हूँ इसी तरह की एको नए वीडियो के साथ तब तक के लिए पीस आउट